हाई फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग दोस्तों आज से यूट्यूब में एक बड़ा चेंज हो रहा है यूट्यूब का ओनलाइन वीडियो एडिटर आज से काम करना बंद कर देगा यानि 20 सितंबर 2017 से तो चलिए आपको दिखाता हूं कि इसमें क्या-क्या चीजे खतम हो दीचे वीडियो एडिटर पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखे हा रहा है वीडियो एडिटर वील गो अवेडियो एडिटर स्पह्तूमबर 2017 से अब इस पर लर्ण मोर पर क्लिक करेंगे तो पूरी information देखे यहाँ पर क्या-क्या बदला हो रहा है वह चीज दिया विल विल बी गोईंग अवे ऑन शिप्तमबर ट्वेंटी एथ लब इस तारीक के बाद से जो है कि हमारा ओन्लाइन वीडियो एडिक्टर और जो हम फोटो स्लाइड सो बनाते थे यह दोनों सुविदाएं जो है वो बंद हो जाएंगी यानि कि आज से अब इसमें क्या क्या सुव्ट करेंगी जो इन्हांस्मेंट फीचर है जैश्टे करें दार्पनेस को गटाना बढ़ाना या फिर और कुछ चैंज़ेस करना वह चीजह जो है कि आप आपके पास में यह साथ ऐएंगे तो चलिए और दिखाता हो इन्हांस्मेंट में क्या क्या चीज़े रहेंगी यहां पर हमें हमें चानल पे गया वीडियो मेनेजर पर क्लिक क्या ह workflow है करके अधर में हमारे हमारे यहां पर थए क्या क्या चीज करने और और बंटर कर न जासे इस कि बना डायों यह आप यह और सार्ची जब दी वही है कि यू आर करेंटली यूजिंग वीडियो एडिटर और फोटो स्लाइड शो यू हैव अंटिल सिप्टम गर 20 तारीक तक अगर आपके पास में समय आप वीडियो एडिटर का इस्तिमाल कर रहे हैं या फेर फोटो स्लाइड शो का इस् कि आज के बाद से आप नहीं बना पाएंगे और इसमें देखिया हूँ क्या क्या दिया हुआ है after this date your project will no longer be accessible अगर आपने आस्तर complete नहीं किया तो आज के बाद में या आपका जो भी अधूरा project होगा उसको आप access नहीं कर पाएंगे ठीक है any videos published with the video editor or photo slides will not be affected इस तारिक से पहले पहले आपने जो भी वीडियो या फिर photo slides वो बनाये होंगे इस तारिक से पहले कि आपने जितने भी video बना रहे हैं उनकर कोई फरक नहीं पड़ेगा और उसके बाद में यह हैं नया वीडियो बनाने के लिए अपने वीडियो को डाउनलोड करके फिर एडिट करना होगा तो आप जाए कि अपने पुराने वीडियो से नया वीडियो बना सकते हैं और यहां पर एक चीज़ दिया हुआ है कि To find creative common materials to use in your videos Filter your search result by feature creative commons तो जैसे हम लोग YouTube पर वीडियो सेर्च करते हैं उसमें एक चीज़ और जूड़ जाएगी उसमें आप creative common का एक filter अलग से उसमें दिख जाएगा आपको creative common के लिए हम दिखाते हैं जैसे माल लिए हम बीबी की वाइन सेर्च करना है तो आप यहां पर filter में देखें filter में हमें आप जड़े की creative common यहां पर मिल जाए creative common के वीडियो जो होंगे वह यहां पर आपको दिख जाएंगे जैसे यह creative common use का इस्तेमाल करेंगे यह सारी वीडियो बनाए गए है creative common का यूज अभी इस तरह से आप कर सकते हैं वीडियो एडिटर के अंदर हो जाता था यह ठीक है और सारी चीज़े हैं और क्या क्या दिया हुआ है you can send a private message to the uploader if you find a video that is licensed as creative common to ask दे तो आपको अगर माले जो उनका पूरा वीडियो इस्तेमाल करना या फिर उनका original वीडियो चाहिए तो आप जो है कि जो uploader उसको आप message करके आप ऊच सकते हैं ठीक है और मीचे दियावाद there are many free and paid third party editing tools available तो इसके बाद में आप वो third party tools available जो भी आपके पास में होगा उसका आप इस्तेमाल करके आप video editing कर सकते हैं तो आप online जो है video editing नहीं कर पाएंगे क्योंकि आज से आपका YouTube video editor है वो पूरी तरह से काम करना बंद कर देगा यानि 20 तारीक के बाद से अभी तक तो इस समय तक अभी काम कर रहा है आज रात के बाद से यह काम करना बंद कर देगा या पर video manager में जाहेंगे यहां पर क्रियेट पर क्लिक किया क्रियेट पर क्लिक करने के बाद में यहां पर देखे वीडियो एडिटर का आप्शन अभी वीडियो एडिटर आप्शन काम कर रहा है आप देखे इस एडिटर विल गो आवे अं सिप्टमबर 20 अभी तक काम कर रहा है आज रात के बाद से यह काम करना बंद कर देगा तो आपक कोई वीडियो अदूरा रह गया हो जो आप अउनलाई एडिटर के मदद से बना रहे है तो उसको आप जल्दी से जल्दी प्रोसेस करके उशको अपलोड कर लिजे नहीं तो उस वीडियो को आप एक्सेस नहीं कर पाएंगे तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा और दोस्तों आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हुए तो सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद